हलो गाईज आप देख रहे हैं गॉसिप टाउन और मैं हूँ आपके साथ कृतिका हनी सिंग और रापर बाच्छा की दोस्ती किसी से चिपी नहीं है दोनों एक से बढ़कर है राप में बहुत ही ज़्याद अमाहे पर क्या आपको पता है अब बाच्छा ने कर दिया है हनी सि का फोन उठाना बंद कर दिया कोरे कागजों पर भी साइन करवा लिया है ये तमाम बाते अब जो बाच्छा है उन्होंने हनी सिंग पर एलिगेशन्स लगाते हुए कहा है अपने नए इंटर्व्यू में बाच्छा ने हनी सिंग पर कुछ ऐसे आरोप लगाए हैं जो कि आ कॉन कॉल को रुसीव करना बंद कर दिया था बलकि उनसे कुछ ब्लैंक पेपर्स पर साइन भी करवाए थे बाच्छा ने राज शिमानी के पॉड्कास्ट में ये खुलासा करते हुए सबको चुकाया है उन्होंने बताया कि शुरुआत में माफिया मुंदीर ग्रुप में सिर्फ वो और हनी सिंग थे लेकिन बाद में हनी ने अकेले अपने करियर को आगे बढ़ाने का फैसला किया और उन्हें उस कॉंट्राक्ट से बेदखल कर दिया जिसकी वज़े से दोनों के बीच में ये विवाच शुरू हुआ बाच्छा ने ये भी कहा कि उनके इस तूट गया और पांच साल तक वो इस कारण के बारे बुरे दौर से गुजरे हैं जी हां ये तमाम बाते अब बाच्छा ने हनी सिंग को लेकर कही है और कही ना कही फैंस को भी अब बड़ा जटका दे दिया है बाच्छा कहते हैं माफिया मुंडीर एक आइडिया था और ह हम एक जैसी सोच रखने वाले लोग एक साथ आए मुखे रूप से इसमें सिर्फ मैं और हनी थे साल 2009 में मेरे और हनी के बीच ब्रेक अप हो गया था मैं नौकरी करता था और मुझे बहुत डर लगता था हनी भी मेरे रडार से बाहर था और जब मैंने उसे कॉल करने की गोती ये तमाम खुला से करते हुए अब जो बादशाह है उन्होंने हनी सिंग अपने रिष्टे का सच खोल कर रख दिया है तो गाईज आपको मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे जरूर बताईएगा इस वीडियो में इतना ही देखते रहे है गॉसिप टाउं